ताकत का प्रदर्शन किया गया, दोनों तरफ की अलग अलग मीटिंग बुलाई गई और उसमें ज्यादातर जो विधायक थे वो अजीत पवार के साथ खड़े दिखाई दिए।
हाँ, तो मतलब अजित पवार जी के साथ चालीस इकतालीस एमएलए का आंकड़ा है और जिस तरह अजित पवार जी ने सभी एमएलए के बाद एमएलए से बात आकर के अपने को बीजेपी के साथ जाना है, नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में देश का विकास हो रहा है, Maharashtra में भी काफी विकास उनके माध्यम से हुआ है और देश के अच्छी तरक्की के लिए अपने को बीजेपी के साथ जाना होगा, ये चर्चा करने के बाद और जब चालीस इकतालीस एमएलए ने सिग्नेचर किया, चालीस एमएलए ने, उसके बाद ही अजित पवार जी ने ये निर्णय ले लिया है। तो Sharad Pawar साहब के साथ अभी सोलह एमएलए हैं और बत्तीस एमएलए जो है, थर्टी टू एमएलए जो है, ये अजित पवार जी के साथ है। तो और भी जो बचे हुए एमएलए है, टोटल NCP के फिफ्टी थ्री एमएलए है और उसमें से मतलब फोर्टी एट एमएलए हो गए, अभी पाँच एमएलए आना बाकी है। तो पाँच एमएलए भी अजित पवार जी के साथ आएंगे और कुछ एमएलए जो पवार साहब के साथ गए हैं उसमें से भी दो तीन एमएलए रिटर्न आ सकते हैं। उसी तरह मतलब अजित पवार जी के साथ बड़ा आंकड़ा है और सही NCP अजित पवार की है, ऐसा मानना होगा।
लेकिन Sharad Pawar तो निशाना साध रहे हैं। Sharad Pawar कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री इनको करप्ट कहते थे और इनको उन्होंने शामिल कर लिया। Sharad Pawar ने निशाना साधा है प्रधानमंत्री पर।
नहीं, प्रधानमंत्री पर निशाना साधा होगा, लेकिन प्रधानमंत्री का इसमें कोई संबंध नहीं है। प्रधानमंत्री अपना काम करते हैं, प्रधानमंत्री कोई ऐसी राजनीति नहीं करते हैं और तोड़ फोड़ की राजनीति बीजेपी की बिल्कुल नहीं है। अजित पवार जी का एक खुद का निर्णय है। जिस तरह एकनाथ शिंदे जी का भी निर्णय खुद का निर्णय था, वो मतलब उद्धव ठाकरे जी से अलग हो गए और उनको शिवसेना का सिंबल मिला, उनके साथ भी चालीस एमएलए आए थे। तो मुझे लगता है कि इसमें माननीय Sharad Pawar साहब के आरोप पर मैं इतना ही बताऊंगा कि भाई इसमें नरेंद्र मोदी जी का बिल्कुल कोई हाथ नहीं है।
लेकिन NCP के लीडर हैं अजीत पवार, जो अभी हाल ही में मुख्यमंत्री बने हैं, वो कह रहे हैं कि हमको विलेन के तौर पे पेश किया जा रहा है, खलनायक के तौर पे पेश किया जा रहा है। लेकिन एक आईएएस अधिकारी के रिटायरमेंट का उम्र साठ साल होता है, बीजेपी में रिटायरमेंट का उम्र पचहत्तर साल है। Sharad Pawar तिरासी साल के हो गए हैं। हम उनको लंबी उम्र की शुभकामना देते हैं, लेकिन उनको भी रिटायर होना चाहिए।
अभी रिटायर होना चाहिए तो अभी अजित पवार जी का कहना होगा, लेकिन अभी पवार साहब के नाम पर उनकी पार्टी चल रही थी, अभी रिटायर होना या नहीं होना है ये मतलब वो खुद तय करे। लेकिन Sharad Pawar जी इतनी उम्र होने के बावजूद भी काम कर रहे हैं, एक अच्छी बात है। मतलब वो हमारे साथ नहीं है, लेकिन व्यक्तिगत लेवल पर उनकी जो शक्ति है, ये शक्ति बड़ी शक्ति है और 83 साल के बाद भी वो घूम रहे हैं, ये मतलब एक उनके पार्टी के लिए अच्छी बात है। लेकिन ठीक बात है, अजीत दादा का जो कहना है कि भाई उन्होंने रिटायर होना चाहिए, लेकिन वो कब रिटायर होना है वो पवार साहब तय करेंगे।
लेकिन प्रफुल्ल पटेल कह रहे हैं कि जब NCP शिवसेना के साथ मिलकर क्यों नहीं बना सकती है?
हाँ, तो प्रफुल्ल पटेल जी का कहना सही है कि मैंने बार बार माननीय पवार साहब से अपील किया था कि आप एक बहुत ही बड़े नेता Maharashtra के हैं, किसान, दलित, आदिवासी, ओबीसी सभी वर्गों को न्याय देने की भूमिका आप जानते हैं और नरेंद्र मोदी जी अगर अच्छा काम कर रहे हैं तो उनको साथ देने की आवश्यकता है। एक बार नरेंद्र मोदी जी बारामती गए थे, जहां पवार साहब का क्षेत्र है, वहां अच्छा विकास भी हुआ है। वो देखकर नरेंद्र मोदी जी ने भी पवार साहब की प्रशंसा की थी कि भाई पवार साहब एक बड़े नेता है, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। तो मुझे लगता है कि इतना विरोध करना ठीक नहीं है। लेकिन एक बार, एक बार ऐसा हुआ था कि Sharad Pawar जी कुछ एमएलए को लेकर कांग्रेस पार्टी से अलग हुए थे और उन्होंने पुरोगामी लोकशाही दल नाम का एक दल स्थापित किया था और उसमें जनता पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी है या बाकी की जो सीपीआई है, सीपीएम है, ऐसे सोशलिस्ट, कम्युनिस्ट, ऐसे सब लोग उसमें थे। और तब माननीय Sharad Pawar जी के मंत्रिमंडल में दो बीजेपी के मंत्री भी थे, एक हशु आडवाणी थे और एक उत्तमराव पाटिल थे। तो मैंने बार बार पवार साहब से अपील किया था कि आपने एनडीए के साथ आना चाहिए, नरेंद्र मोदी जी के साथ आना चाहिए। तो जो प्रफुल्ल पटेल जी का कहना है कि अगर उद्धव ठाकरे के साथ, शिवसेना के साथ अगर NCP जा सकती है तो बीजेपी के साथ क्यों नहीं। लेकिन पवार साहब ने माना नहीं और इसीलिए आखिर में अजित पवार जी ने बहुत बड़ा रिवोल्ट कर दिया और इतने एमएलए को साथ में लेकर अजित पवार जी बीजेपी के साथ आए हैं।
और मध्य प्रदेश की पर यूरिनेट कर रहा है और इसके बाद सरकार ने वहां कड़ा एक्शन लिया है, उसका घर बुलडोजर से तोड़ दिया गया है, जो आरोपी है उसका, इस पर आपका क्या कहना है?
हाँ, तो मतलब जिन्होंने आदिवासियों पर अन्याय किया है वहाँ उनके ऊपर कठोर कार्रवाई करने का निर्णय मध्य प्रदेश सरकार ने ले लिया है और उनके ऊपर एट्रोसिटी एक्ट भी लगाया गया है। जब दलित और आदिवासियों पर अन्याय होता है तब जो अन्याय करता है उनके ऊपर एक्ट लगता है, जो अन्याय नहीं करता है उसको कोई तकलीफ नहीं है। तो इसीलिए मतलब दलित समाज के साथ अच्छे संबंध हर एक ने रखना चाहिए। इसीलिए मतलब एट्रोसिटी एक्ट 1989 में बना था। पार्लियामेंट में बहुत बारह चौदह घंटा तक बहस हुई थी और उसमें सभी पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने दलित समाज पर अत्याचार होता है, आदिवासी पर अत्याचार होता है और उसके लिए कानून बनना चाहिए और इसीलिए एट्रोसिटी एक्ट 1989 बना था। और मध्य प्रदेश में जो हुआ है तो उसमें सरकार ने अच्छी कार्रवाई की है और जो आरोपी था उस आरोपी के घर पर बुलडोज़र भी मतलब बुलडोज़र से उनका घर भी उद्ध्वस्त कर दे दिया है। तो मध्य प्रदेश सरकार ने अच्छे एक्शन लिए, लेकिन दलित समाज पर या आदिवासी समाज पर अत्याचार नहीं होना चाहिए।
जिस तरह से आज जोर आजमाइश हुई है NCP में, उस पर आपका क्या कहना है?
तर राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी जी आहे माननीय Sharad Pawar यांच्या नेतृत्वाखाली गेली अनेक वर्ष ती काम करते आहे आणि Sharad Pawar हे मूळचे काँग्रेस पक्षाचेच होते, परंतु नाईन्टीन नाईन्टी एटमध्ये Sharad Pawar यांना काँग्रेस पक्षाने पक्षातून काढलेलं होतं. त्यानंतर Sharad पवारांनी राष्ट्रवादी काँग्रेस बनवली होती. तर आज राष्ट्रवादी काँग्रेसमध्ये मोठं महाबंड झालेलं आहे. जे माननीय Sharad Pawar यांचे पुतणे अजित पवार आहेत त्यांनी मोठं बंड केलेलं आहे. जवळजवळ चाळीस आमदारांना सोबत घेऊन ते स्थापन केलेलं आहे आणि माननीय Sharad पवारांना मोठं चॅलेंज त्यांनी उभं केलेलं आहे. प्रफुल्ल पटेल सारखे नेते पवार साहेबांच्या जवळ होते आहे, ते अनेक नेते पवार साहेबांसोबत होते, समोर अनेक वेळेला मांडलेली होती, पण पवार साहेब बीजेपीच्या बरोबर तयार नव्हते. पवार करावं लागलेलं आहे आणि जवळजवळ चाळीस आमदार हे अजित पवार यांच्यासोबत आल्याची माहिती आहे. तर आता पवार आमच्यासोबत आलेले आहेत, बीजेपीसोबत आलेले आहेत, एनडीएसोबत आलेले यांच्यासोबतच आहे. जागा आहे त्यापैकी आम्ही चाळीस बेचाळीस जागा जिंकू असा आम्हाला विश्वास आहे. आणि विधानसभेच्या दोनशे अठ्ठ्याऐंशी जागा आहेत त्यामधल्या दोनशेपेक्षा जास्त जागा आम्ही जिंकू. अजित पवार यांचे चाळीस आमदार आमच्यासोबत आल्यामुळं आमचा आकडा दोनशे चार झालेला आहे आणि त्यामुळं आमची ताकद वाढलेली आहे. आणि त्यामुळं या ठिकाणी काय आम्ही अजितदादा यांना फोडलेलं असं अजिबात नाही आहे. अजितदादा आणि त्यांचा जो ग्रुप आहे तो स्वतः आमच्यासोबत आलेला आहे, त्यांचं आम्ही स्वागत करतो आहोत.
ABP MAJHA, उघडा डोळे, बघा नीट.